बिस्मिल्ला रख्मार रहीम असलाम अलेकूम फ्रेंड्स आज मैं पर साथ एक रेसिपी चेयर करी हूँ स्पगेटी की हम रोग आज बीफ स्पगेटी बनाएंगे तो चले अपनी रेसिपी को स्टार्ट करते है यहां पर मैंने 5-6 कब पॉटर लिया है जिसको मैंने बॉइल करने के लिए रख दिया था जिसमें अब मैं 1 टेबल स्पून सॉल्ट टैट किया है और 2-3 टेबल स्पून मैंने आपर ओइल जो है वो आड़ किया है इसके बाद मैंने स्पगेटी डालती थी तकरीबन हाफ पैक थी यहां पर मैं स्पगेटी को तकरीबन 2-3 मिनट के गर्टी रिसार्स आट किया है और यहां पर 3-4 टेबल स्पून भरकर मैंने कैजब आट किया है इसके बाद मैंने इसमें आट किया है वन टेबल स्पून भरके कॉन फलार अब इसको तक रिबन अच्छे तरीके से तमाव इंड्यूइडिश्ट तमाम इंग्रीडियंट्स अच्छे तरीके से मिक्स हो गए हैं अब मैं एक पैन में दो से तीन तीबल स्पून के गरीब ओई लाइट करही हूं यहाँ पर मैं वारी करीब बीफ यूज ईंग्रेश कर रही हूँ छिसको मैं आम चाहें तो आप इसको चाल के सकता है उर उपस्ट की पाओंग यहां PeachCन अदा वहां और इसको तीन से चाल मिद्ट पकाने के बाद केgeben सौल्ट टेस्ट के हिसाब से आपने सॉल्ट आइट कर सकते हैं और वन टेबल स्पून जिंजर कारलिक पेस्ट आइट करेंगे अब मैंसे दो से तीन मेर तक पकाऊंगे बस ताके हमारा जो पेस्ट है वो थोड़ा सा ब्राउन शेप में आज़े यहाँ पे मैंने एक मीडियम साइस की प्याज ली है जिसको मैंने बारी कट कर लिया था उसको आइट करने के बाद वन फोर्थ कप के करीब मैं यहाँ पर कैरेट आइट करूंगे जिसको मैंने लंबाई में कट कर लिया थोड़ा साम इसको सौते करेंगे उसके बाद इसमे एड़ करेंगे ग्रीन चिली जो 2-3 तक्रीबन ग्रीन चिली थी जिसको मैंने बीच में कट कर लिया था और 1-4 cup मैं आपर कैबज यूस करेंगे वन फूर्ट कभी मैंने आपर कैपसिकम यानि इस शिमला मिर्च आड़ किया है आपने उसकी शेप भी देख ली ती तो रही लंबाई में मैंने कट किया था उसे इसके अलावा जो भी आपने वेज़ेटेबल आड़ कर लें इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे तरीके से फिर हम अपने नेक्स स्टेब पर आएंगे मैंने उसी पैन में दो टेबल स्पून ऑईल एड़ किया था और वो तमाव अज़ज़ा जो हम लों ने स्टार्टिक में मिक्स की थी वो इसमें आड़ कर लेंगे यहाँ पर मैं हाफ टेबल स्पून के करीब जीरा पाउडर एड़ कर रही हूँ और हाफ टेबल स्पून के करीब ही कोरियंडर सीर्ज यह आपशनल है आप चाहें तो इसको स्टिप कर सकते हैं इसके बाद हाफ टेबल स्पून के करीब मैं यहाँ पर जीरा एड़ कर रही हूँ और फिर इसके बाद फाइफ टू सिक्स मिनट के लिए हम इसको मीडियम काफी थिक हो गई है तो अब इसमें हम अपनी समाम जो इंग्रिडियंट्स थी जिसमें वेजिटेबल बगारा थी वह इसमें एड़ करेंगे और जैस इसको मिक्स करने के बाद हम लोग इसमें स्पगैटी एड़ करेंगे स्पगैटी को मैं आपर मिक्स कर शुकी हूँ जी तो हमारी बीब स्पगैटी जो है वो रेड़ी है अगर आपको मेरी रसिपी पसंद आये हो तो में चैनल को सब्सक्राइब करें अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा कॉमेंट कि आपको कैसी लग रही है मेरी वीडियो इंशालला नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी जब तक अपना बहुत-बहुत खाल रखेगा अलाहाफेज